हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल brothers classes में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग, आशा करता हूं अच्छे हैं। दोस्तों चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी सरकारी प्रोडेंस 37 की, तो उस चैनल के माध्यम से भी आपको हर वैकेंसी की न्यूज़ है वो टाइम पे मिलती रहेगी हर अपडेट के लिए। तो चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं MP POLICE CONSTABLE की कट ऑफ के बारे में कि फिजिकल के लिए है कितने प्रतिशत वालों को लोगों को है वो बुलाया जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं हम कट ऑफ मार्क्स की। तो और कमेंट बॉक्स में बताते रहेगा कि आपके जो एग्जाम पेपर हैं वो कैसे हो रहे हैं और जिसका किस शिफ्ट में आपका एग्जाम है वो कठिन हुआ, किसमें सरल हुआ, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए दोस्तों हम बात कर लेते हैं आप कट ऑफ के बारे में। तो इसका जो पेपर है वो कभी किसी शिफ्ट का सरल है तो किसी का हार्ड आ रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग है जो हार्ड आ रहा है उनके लिए क्या अलग नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं, वो बाद में बात है, आंसर के आने के बाद की बात है। लेकिन चलिए अभी देखते हैं। तो जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए 70 प्लस मार्क्स हैं वो आने कंपलसरी हैं। जब अभी तक के जो बता रहे हैं मेरिट उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूं कि 70% मेरिट मार्क्स है वो आने कंपलसरी हैं। काफ़ी सारे साथी हैं वो जिनके 70 से अधिक मार्क्स आ रहे हैं, 80 तक के मार्क्स आ रहे हैं उनके जिनके पेपर इजी था। अब ओबीसी कैटेगरी की बात करता हूं तो ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए यहाँ के 75 से प्लस मार्क्स से वो होने चाहिए, 75 से प्लस मार्क्स से वो होने चाहिए। और ओबीसी की जो गर्ल्स है उनके लिए बता देता हूँ 60 से लेकर 62 तक आपके मार्क्स होने ज़रूरी है। और जिस जनरल कैटेगरी की जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए सेवेंटी सॉरी सिक्सटी सेवन से प्लस मार्क्स वो होने ज़रूरी हैं। इनमें ज़्यादा डिफरेंट है वो रहने वाला नहीं है, तो आप देख लीजिएगा। एससी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए 57 का जो है वो आंकड़ा आसपास होना चाहिए, 57 के आसपास उनका आंकड़ा होना चाहिए। जो एसटी कैटेगरी के हैं उनके लिए है वो भी 54 तक का आंकड़ा उनके भी होना चाहिए, 54 तक है अगर एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए तो 54 वाले फिजिकल के लिए बुलाए जा सकते हैं। तो और जो इसमें जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए 48 तक का भी प्रावधान है, 48 तक जिनके मार्क्स हैं वो भी फीमेल कैंडिडेट है, वो सिलेक्शन की वो फिजिकल के लिए क्वालिफाई हैं, वो फिजिकल के लिए जा सकते हैं। अब बात करते हैं एक्स सर्विसमैन की, तो एक्स सर्विसमैन के लिए 40 प्लस हैं वो मार्क्स होने कंपलसरी हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और अपने साथियों के साथ शेयर कीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गया है चैनल की तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.